भारतीय किसान यूनियन राजेवाल के प्रधान Balbir Singh Rajewal इस वक्त हमारे साथ हैं। सर, पाँच जुलाई को जो है बजट पेश होना है, तो ऐसे में कितना किसानों के लिए बजट आना चाहिए जिससे कि खेती के संकट से किसान बाहर निकल सके?
देखो, पिछली पिछली टर्म ने मोदी जी ने जितने जित जुमले छोड़े, कुछ भी प्रैक्टिकली कुछ नहीं हुआ किसानों के लिए, उन्होंने कुछ नहीं किया। इस बार वो क्या करते हैं, एक तो सामने आ जाएगा पाँच तारीख को, पहले बजट में ही पता चल जाएगा वो किस तरफ बैठने वाले हैं। और किसानों को, को जितनी देर तक एक बार जो कर्ज मुक्ति नहीं करते तो खेती आगे नहीं बढ़ सकती। अगर सरकार की मंशा ठीक है तो कर्ज मुक्त उसे उसे करना चाहिए। ये उसकी गलती नहीं है, सरकारों की पॉलिसीज़ की वजह से ये हुआ है।
सर, एक समय था जब रेलवे के लिए भी अलग से बजट आता था, क्या इस तरीके की मांग है कि किसानों के लिए अलग से बजट हो?
देखिए, मैंने एक केस यहाँ सो कार्ड ये जो हैं टैक्स पेयर्स, उन्होंने किया हुआ है हाई कोर्ट में। हम आज उसके बारे में सोच सोचने वाले हैं। वो किसानों को मंगता ही कहते हैं, तो वही स्थिति इसके भारत सरकार की भी है। तो मुझे नहीं लगता वो कुछ करेंगे। अगर सरकार हमारा शेयर जितना हम कंट्रीब्यूट करते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस से 54 परसेंट बजट का एग्रीकल्चर के लिए रख ले तो स्थिति बदल सकती है।
भारतीय किसान यूनियन के प्रधान हैं राजेवाल जी, जिन उनका कहना है कि पहले भी देखा गया कि बजट में किसानों की अनदेखी हुई है और इस बार भी इन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं दोबारा से किसानों की अनदेखी होगी, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि मोदी सरकार इस बार जो बजट आएगा उसमें किसानों के लिए कुछ बड़ा लेकर आएगी। कैमरामैन शरद के साथ Swaraj Express के लिए चंडीगढ़ से ईशा ठाकुर।